Hello dosto, मेरा नाम है इरफान। किशन कुमार सिद्धार्थ नागर जी ने लिखा है, please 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 sir, coat का लेंथ 24, चेस्ट 32, स्टमक 28, हिप 32, स्लीव 22, मेरा भी Coat का कटिंग कर दीजिए, धन्यवाद इरफान सर। एक और कमेंट में इन्होंने लिखा है, मैं आपके चैनल पर देखता रहता हूं कि आप मेरे Coat ki cutting का video डाले हैं कि नहीं, कृपया सर मेरा Coat का कटिंग का video डाल दीजिए यूट्यूब पर, थैंक यू सर, मैं वेट करूंगा video का। भाई ने लिखा है, सर जब तक आप मेरा video नहीं बनाएंगे तब तक मैं कमेंट करता रहूँगा। आज का ये video किशन कुमार सिद्धार्थ नगर जी के रिक्वेस्ट पे मैं बना रहा हूँ, सेम मेज़रमेंट का। रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि मेरा एक सेकेंड यूट्यूब चैनल है सोहाना स्टूडियो, जहां मैं आप लोगों को लेडीज़ ड्रेस कटिंग और स्टिचिंग सिखाता हूं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले बैक कटिंग करेंगे। तीन इंच, थ्री इंच एक मार्क लगाना है। बॉटम में मार्जिन हम दो इंच देंगे, लेकिन मार्क थ्री इंच पे लगाना है, तीन इंच पे। लेंथ लंबाई है चौबीस इंच, तो चौबीस इंच पे इस तरह से रखकर मार्क लगाएंगे। चेस्ट है थर्टी टू, सीना का चौथा हिस्सा होता है आठ इंच, आधा इंच बढ़ाकर साढ़े आठ इंच पे आर्म होल डाउन का मार्क लगाएंगे। यहाँ से डेढ़ इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे बैक कटिंग करने के लिए। लेंथ लंबाई चौबीस है, चौबीस का हाफ बारह और ढाई इंच इसमें प्लस करके साढ़े चौदह इंच पर स्टमक पेट डाउन का मार्क लगाएंगे। ये सेम मार्क लगाकर मार्क स्ट्रेट करेंगे। एक इंच, वन इंच मार्क लगाकर मार्क स्ट्रेट कर लेना है। यहाँ आधा इंच, हाफ इंच, इसका लेंथ कम है चौबीस है, तो यहाँ पौना इंच थ्री फोर पे मार्क लगाएंगे। यहाँ वन इंच, एक इंच।
नेक कॉलर चौदह इंच है, गले का चौड़ाई रखेंगे पौने तीन इंच। यहाँ से एक इंच ऊपर मार्क लगाएंगे और ऊपर से सवा इंच पे एक मार्क लगाएंगे। शोल्डर है चौदह इंच, चौदह का हाफ करेंगे सात इंच और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन, टोटल साढ़े सात इंच। शोल्डर डाउन करेंगे डेढ़ इंच, वन एंड हाफ इंच, सवा इंच भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये साढ़े सात इंच है तो यहाँ भी स्ट्रेट वाले मार्क से साढ़े सात इंच पर रखेंगे और एक इंच क्रॉस बैक लेस कर देंगे, कम कर देंगे। इसका शोल्डर जो है वो चौदह इंच है तो इसलिए हम एक इंच कर रहे हैं। अगर ये चौदह इंच से ज़्यादा होता तो सवा इंच करते हैं। शोल्डर अगर कम है तो क्रॉस बैक भी कम माइनस करना है। हाफ इंच, आधा इंच मार्जिन रखेंगे सिलाई के लिए। स्टमक को सिक्स से डिवाइड करेंगे और हाफ इंच स्टिच के लिए मार्जिन लेंगे। पेट का छठा हिस्सा करेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन। ये टोटल सवा पाँच है, इसमें पौना इंच थ्री फोर ऐड कर देंगे और यहाँ मार्क लगाएंगे छः इंच पे। यहाँ स्टमक में जितना है उससे पौना इंच थ्री फोर नीचे मार्क लगाना है। चाक के लिए मार्क लगाएंगे, लंबाई कम है तो छः इंच पे मार्क लगाएंगे और एक इंच मार्जिन। यहाँ पौने दो इंच और यहाँ भी पौने दो इंच। दामन में मार्जिन देंगे दो इंच।
चेस्ट 32 है, 32 तख्ती माइनस करेंगे आधा इंच, हाफ इंच।
लेंथ लंबाई के लिए थ्री फोर पौना इंच पे मार्क लगाएंगे। यहाँ से लेंथ का थर्ड लंबाई का तीसरा हिस्सा आठ तिहाई चौबीस आठ इंच। यहाँ से सेकंड बटन का मार्क लगाएंगे चार इंच पे। थ्री फोर पौना इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे। इस मार्क को मेज़रमेंट करेंगे स्ट्रेट वाले मार्क से और ये जितना है सेम इतना यहाँ लगाकर एक इंच अंदर एक मार्क लगाएंगे। यहाँ ढाई इंच टू एंड हाफ इंच पे एक मार्क लगाएंगे। यहाँ से हाफ इंच आधा इंच पे मार्क लगाएंगे पेट डांट के लिए और यहाँ फलाप का मार्क लगाएंगे पौने दो इंच। इस मार्क को हाफ एंड हाफ करेंगे, एक बीस सेंटर लगाएंगे। पौना इंच थ्री फोर अंदर एक मार्क लगाएंगे। शोल्डर डाउन का मार्क लगाएंगे पौने दो इंच। टोटल ये सवा दो इंच पे डाउन होगा। यहाँ हाफ इंच आधा इंच ऊपर एक मार्क लगाना है और इस मार्क में इस तरह से रखकर दो सूत वन फोर लेस कर देंगे, कम कर देंगे। सीना बत्तीस है, यहाँ पौने तीन इंच पे मार्क लगाएंगे, यहाँ डेढ़ इंच। लेपल का चौड़ाई का मार्क लगाएंगे, कितना ब्रॉडनेस लेपल रखना है, तो इसमें हम सवा दो इंच लगा रहे हैं।
एक इंच ऊपर मार्क लगाएंगे और यहाँ से राउंड करेंगे, गोलाई करेंगे। लूजिंग का मार्क लगाएंगे मीडियम फिटिंग के लिए पौने चार या फिर चार, तो हम पौने चार लगा रहे हैं मीडियम फिटिंग के लिए। टाइट फिटिंग के लिए साढ़े तीन, मीडियम फिटिंग के लिए पौने चार से चार और लूज फिटिंग के लिए सवा चार से साढ़े चार इंच तक मार्क लगाना है। यहाँ बैक को मेज़रमेंट करेंगे, ये है छः इंच, तो छः इंच को इस तरह से पकड़ लेना है और इस मार्क में ऐसे रख देना है और हिप का हाफ मार्क लगाना है। हिप है बत्तीस, बत्तीस का आधा सोलह इंच, सिक्सटीन इंच। ये मेज़रमेंट करेंगे स्ट्रेट वाले मार्क से और ये जितना है सेम टू सेम यहाँ पेट में लगाएंगे, स्टमक में, और सेम इतना ही चेस्ट में लगाएंगे। हिप है बत्तीस इंच और पेट है अट्ठाईस इंच। हिप और पेट में चार इंच का गैप है, चार इंच का चौथा भाग करेंगे तो होगा वन इंच, एक इंच, तो यहाँ एक इंच लगा देंगे। हिप और पेट में जितने इंच का फ़र्क है उसका चौथा हिस्सा माइनस कर लेना है। यहाँ साढ़े चार इंच पे मार्क लगाएंगे। यहाँ ये मेज़रमेंट करेंगे और ये जितना है उतना इस तरह से पकड़ लेना है और ये जो साढ़े चार इंच पे हमने मार्क लगाया है यहाँ इसको ऐसे रख देंगे। चेस्ट का हाफ, सीना का आधा सोलह इंच, सिक्सटीन इंच, तो इस तरह से मार्क लगाएंगे। अब यहाँ दोस्तों जो चेस्ट का मार्क है वो मार्क आगे हो गया है और जो हमने स्ट्रेट मार्क लगाया है वो पीछे हो गया है, तो ये बिल्कुल उल्टा हो गया है अभी तक जो मैंने आप लोगों को कटिंग बताया है उससे। यहाँ ये दो सूत वन फोर एक्स्ट्रा हो गया है, तो यहाँ हम एक इंच पे मार्क लगाएंगे। यहाँ एक इंच तो लगाना ही लगाना है और यहाँ जो है यहाँ से एक इंच बढ़ा देना है, लेकिन हम एक इंच नहीं बढ़ाएंगे, हमने यहाँ एक इंच निकाला है तो यहाँ हम पौना इंच थ्री फोर मार्क लगाएंगे।
अगर ये चेस्ट का मार्क आगे हो जाए या फिर बराबर हो जाए तब हमको क्या करना है ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। यहाँ एक इंच मार्क लगाएंगे और यहाँ से अगर बराबर है या चेस्ट का मार्क आगे है तो पौना इंच थ्री फोर पे मार्क लगाना है। ये video मेरा बनाने का मकसद ही यही था, क्योंकि अभी तक जो मैंने आप लोगों को बताया था वो तो सिंपल सिंपल था, ये कुछ डिफरेंट है। इसमें आप लोगों को एक अलग सीखने को मिला है जो शायद अभी तक मैंने आप लोगों को नहीं बताया था, क्योंकि इस तरह का मेज़रमेंट पर मैंने अभी तक video नहीं बनाया था। मुझे लगा कि इस तरह के मेज़रमेंट पे video बनाना चाहिए जिससे आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए मैंने किशन सिद्धार्थ नागर जी के रिक्वेस्ट पर ये video बनाया है। यहाँ हाफ इंच है, आधा इंच, तो यहाँ भी आधा इंच पे मार्क लगाकर और यहाँ इस तरह से मार्क लगा देंगे। यहाँ ढाई इंच पे मार्क लगाना है, टू एंड हाफ इंच, तीन इंच भी लगा सकते हैं, और यहाँ दो इंच। लंबाई कम है तो यहाँ डेढ़ inch, one and half inch mark लगाएंगे। नॉर्मल हम पौने दो लगाते हैं। ऊपर से हाफ इंच सिलाई का मार्जिन छोड़कर लेंथ ट्वेंटी फोर, चौबीस इंच ये रेडी आएगा। यहाँ नॉर्मल जितना गैप आता है उतना हम निकालते हैं, लेकिन यहाँ जब बराबर हो जाए या चेस्ट का मार्क आगे चले जाए तो कैसे मार्क लगाना है ये मैंने आपको इस video में बताया है। यहाँ पिक का मार्क लगाएंगे, ठोका का सवा इंच, वन इंच, वन फोर।
स्लीव बाजू का मेजरमेंट करेंगे, ऊपर स्ट्रेट है तो मेजरमेंट टेप को ऐसे रखेंगे। शोल्डर डाउन करेंगे टू इंच दो इंच। आर्मोल डाउन करेंगे, चेस्ट को सिक्स से डिवाइड करेंगे। साढ़े पाँच में एक पॉइंट कम होता है लेकिन हम साढ़े पाँच लगाएंगे और एक इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे। चेस्ट को सिक्स से डिवाइड करना है और एक इंच ऊपर एक मार्क लगाना है। लंबाई बाईस है, एक इंच मार्जिन तेईस इंच। सेम मार्क लगाकर मार्क स्ट्रेट करेंगे। हाफ इंच आधा इंच पे एक मार्क लगाएंगे और यहाँ से डेढ़ इंच वन एंड हाफ इंच पे एक मार्क लगाएंगे और इस दोनों मार्क को इस तरह से शेप करेंगे। चेस्ट को फोर से डिवाइड करेंगे और हाफ इंच लेस कर देंगे। सीना का चौथा हिस्सा आठ इंच में आधा इंच कम कर देना है, ये साढ़े सात इंच आएगा। इसको हाफ एंड हाफ कर लेंगे, आधा कर लेंगे और जितना है सेम उतना ही ऊपर में मार्क लगाएंगे स्ट्रेट करने के लिए। यहाँ हाफ इंच ऊपर एक मार्क लगाना है क्रॉस करने के लिए और यहाँ से साढ़े छः इंच, सिक्स एंड हाफ, साढ़े छः इंच मार्क लगाने से स्लीव का जो विड्थ है, स्लीव का जो मोड़ी का बॉटम है, ये नौ इंच रेडी आएगा। हाफ करने पे साढ़े चार इंच रेडी आएगा। यहाँ से साढ़े छः इंच मार्क लगाएंगे, यहाँ से हाफ इंच डाउन करते हुए मार्जिन लगाएंगे तीन इंच। यहाँ से एक इंच पे मार्क लगाएंगे वन इंच।
इन तीनों मार्क में SCALE को ऐसे रखकर मार्क लगाएंगे। इस दोनों पॉइंट को यहाँ लेकर आना है। इसको उठाकर इस तरह से यहाँ जो हमने कट किया है यहाँ ऊपर और नीचे इस मार्क को यहाँ ऐसे रख देना है। हमने बराबर कट किया था तो बराबर कट करेंगे तो पौना इंच थ्री फोर इसमें मार्जिन है, पौना इंच मार्जिन के लिए मार्क लगा लेना है। इस मार्क को हाफ एंड हाफ कर लेंगे, आधा कर लेंगे और फिर इसको भी हाफ कर लेंगे। I hope कि ये video आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video में इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट video में।